एक पुलिस ओफिसर को रात का कुछ याद नहीं रहता और रात में ही उसके लिवास के मर्डर हो रहे है हलो फ्रेंड्स आज के हमारे मूवी ट्विस्टेड 2014 की एक थिलर मिस्टी है अभी मैंने जो स्टोरी राइन बताई ये मूवी उससे भी इंटरस्टिंग है एक्चुल किलर कौन है ये जानने के लिए इस वीडियो को लास्त देखेगा अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा मैं कमेंट को रिपलाय देने की जरूर कोशिश करूँगा मुवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं हमारी मेन केरेक्टर को एक आदमी ने चाको लगाया है वो उससे कहता है मैं तुमारा हार्ट महसूस कर सकता हूँ मुझे लगता है कि तुम प्यार में हो ये कहिकर उसे टच कर रहा था तब उसने रियलाइस किया कि जेसिका के पास एक गन है जेसिका जल्दी से उसे पटकती है और सब सीचुएशन अपने कंट्रोल में ले लेती है हमारी जेसिका एक पुलिस ओफिसर है उसने जल्दी से अपने बैकप को बुला लिया वो गुस्य में थी तो इस आदमी को सर पर लाद मारती है जिस केस में इस आदमी को उसने पकड़ा ये बहुत ही बड़ा केस था इस वज़े से आज उसे प्रमोशन मिल गया ये एक नॉर्मर पुलिस ओफिसर से एक होमेसाइट डिरेक्ट्टीव बन चुकी है एक बार में इसी के पार्टी अपने सब कलिक्स को दे रही थी जेसिगा के पुराने पार्टनर का नाम विलसन था विलसन उसे कहता है अब तुम्हारा प्रमोशन हो गया पर फिर भी तुम्हें कोई भी हेल्प चाहिए तो हमेशा में तुम्हारे लिए बहार रहूंगा तुम मुझे पर ट्रस कर सकती हो तुम जाने के बाद उसे मिस करने वाला है ये दोनों जब बात कर रहे थे तब ही जेसिगा के पास हमारा और एक मेंन क्यारेक्टर जिसका नाम है माइक ये आकर ड्रिंग करता है जेसिगा उसमें इंट्रेस्टेट थी उसे बात करते है बुछते हैं तुम किस डिपार्मेंट से हो माइक इस पर उसे कुछ भी नहीं बोलता माइक सिकरेटिव है तो जेसिगा ज़्यादा इंट्रेस्ट नहीं दिखाती इसी पार्टी में जेसिका का एक्स बॉइफेन जिसका नामे जीमी ये भी आया हुआ था उसे लगता है कि कमिशनर जेसिका की कार्डियन थे तो इसी वज़े से उसे प्रमोशन मिला कमिशनर भी इस पार्टी में आ चुके थे और ये बात उन्होंने सुन ली वो जीमी के पास आये उन्होंने का तुमारे पीछे एक आदमी बेटा है मुझे उसका डिस्क्रिप्शन दो अगर एक अच्छा डिरेक्ट्व बनना है तो आस पास की पूरी सिच्वेशन आपको पता होनी चाहिए जीमी कुछ भी बता नहीं पाता फिर कमिशनर जेसिका से पूछते जेसिका को उस आदमी का हाइट वेट इन सब के बारे में आईडिया था उसी ये तक पता था कि आदमी कैश देकर ड्रिंग पी रहा है जेसिका एक बहुत ही सिंसियर और क्रेडिवर्ड डिरेक्ट्व है हमारे कमिशनर का नाम है जॉन जॉन जेसिका से कहते हैं मेरे आफिस में चलो आज जॉन जेसिका से बहुत ही गुस्सा है कहते हैं आज तुमने बहुत गल्ती की थी सस्पेक के साथ तुम अकिली गई थी तुम्हें इसके लिए जॉब से निकाल देना चाहिए था और अब तुम्हें प्रोमोशन मिला है तो अपना जॉब सिंसेरली करना चाहिए जेसी का जब छोटी थी तब है उसकी मदर और फादर की डेथ हो गई थी उसके बाद जॉन नहीं उसे बड़ा किया वो अब डिरेक्ट्टू बन चुकी है तो आज वो बहुत प्राउट थे इसके बाद जेसी का बार में एक रैंडम आदमी के साथ मिलती है उसी के साथ इंटिमेट हो जाती है घर आने के बाद उसने फादर की डेथ की फाइस देखी यहाँ समय पता जलता है उसके फादर ने सुसाइड की थी यह देखकर बहुत ही साइड थी इसके बाद नेक्स डे जेसी का को साइकोलोजिस्ट के पास जाना पड़ा उसका प्रमोशन हो चुका है तो उसे मेंडेटरी अपनी मेंडल हेल का खैल रखना पड़ेगा डॉक्टर उसे क्वेशन पोच रहे थे और कहती है कि मैं परफेक्ली फाइन हूँ उसे अगर कोई स्टेस आता है तो यह निकालने के लिए उसने सेल प्रोटेक्शन का क्लास जॉइन किया है जब जेसी का फर्स टाइम अपने ओफिस में आई तो सब लोग उसे कॉंगरेचुरेट करते हैं तो सब रहे इस थी कि जिसने बार में उससे बात नहीं की थी वही माइक उसका पार्टनर है ओफेस में उसका कलिक डेल यह उससे बात करता है और कहता है जिसको तुमने पकड़ा एक बड़े केस का सस्पेक्ट था तुमने सब कुछ गड़वड़ कर दी जैसिगा ने अपना जौब शुरू भी नहीं किया तब तक उसका एनिमी बन गया जिस कल्प्रिट को जैसिगा ने मूँपर मारा था उसने अपना लॉयर अब बुलाया हुआ हुआ है माई कहता है तुम उसे रिप्रेजेंट क्यों कर रहे हो तुम तो हमेशा जस्टेस को लेकर बहुत ही सिंसियर थे रे कहता है उसके फादर बहुत इंफ्लूइंशल है और मेरे साथ गोल्फ खेलते है तो उन्हें मैं हेल्प कर रहा हूँ माई किया से जाने के बाद वो जैसिका से बात करता है या हमें पता चला इन दोनों में रिलेक्शनशिप हुआ करती थे रेनी जैसिका को संडे पर अपने घर पर बुलाया इस केज को डिसकस करने वाला है जैसिका ने उसे मारा था ये प्रॉलम ना हो जाए तो जॉन से ओबिनियन मांगने के लिए वो आई हुई थी जॉन कहते हैं तुम्हें कोई भी प्रॉलम नहीं होगा तुमने जो स्टोरी बताई है कि वो तुम पर अटैक कर रहा था सिर्फ यही स्टोरी कोर्ट में बता देना नेक सिन में वो फिर से सैकोलोजिस के पास थी सैकोलोजिस कहता है तुम्हारे मदर और फादर के बारे में हम बात करते है वो कहते कि उनके बारे में क्यों बात करनी है सैकोलोजिस कहता है तुम्हारे एंगर इशुज शायद उस वज़े से है जैसे का कहती है मुझे कोई भी एंगर इशुस नहीं है ये बताते बताते बहुत ही गुसा हो गई थी आज रात घर आने के बाद भी वो फेसे अपने फादर के क्राइम सीन के फोटोस देखती है ये देखते हो को ड्रिंक करकर रो रही थी वो अपने पैरेंट्स को बहुत मिस करते है थोड़ी दर में उसे माइक का कॉल आया उन्हें सीशोर के पास एक डेट बॉड़ी मिली है उन्होंने डिसकस करकर डिसाइड किया कि उन्हें सीशोर का बड़ा राउंड लगाना चाहिए डेट बॉड़ी के हाथ पर एक सीगरेट का बन नोटिस करते है इस बॉड़ी के चेहरे को जैसिका ने जब सही से देखा तब रियलाइस किया जिस स्टेंजर के साथ वो इंटिमेट हुई थी यह उसी की डेट बॉड़ी है इसके बारे में अपने बार्टनर को बता देती है यह उसे कैसे जानते थी जब यह उसके कलीक को बता चला तो उसे जज़ करते है इस पर वो गुस्सा थी अगले दिन माइक और जैसिका पूरे शोर की चक्कर लगा रहे थे माइक को से कहता है यहाँ पर बहुत सरे प्लेसे से जहाँ पर आप कुछ न कुछ तो हाइड कर सकते हो माइक एक्चुली इसी शोर के पास रहता है तो से सब कुछ पता था माइक ने डेड बॉड़ी पर सैंड देखी थी तो किनारे पर आया माइक को लगा कि शायद यहाँ पर मर्डर हुआ होगा जेसिका को याद आया कि उस रात वो और वो स्टेंजर यह दोन यहाँ भी इंटिमेट हुए थे अगली दिन इस केस पर ओफिस में डिसकेशन चल रहा था जेसिका को लगा कि एक सिरियल गिलर का काम है इस पर सब लोग बहुत अस्ते है कोई भी उसे सिरियसली नहीं लेता रात में माइक और जेसिका बार में आये हुए थे यहाँ पर जेसिका का एक्स बॉइफरेंड जिमी उसे स्टॉक कर रहा था जेसिका के कहने पर माइक उसे दूर रहने की धमकी देता है सिरियल किलर का काम है जेसिका के बॉस कहते हैं तुम्हारा अंदाज़ा सही था तुम अच्छा काम कर रही हो पर जेसिका टेंशन में थी इस विक्टिम के साथ भी वो इंटिमेट हुई है नेकसे में हम देखते हैं फॉरेंशिक्स की लेड़ी इस लाश को देख रही थे लाश की एर पर उसे एक अलग आदमी का बलर्ड मिला और शायद किलर पकड़ा जा सकता है इस बलर्ड को एनलाइज करकर इसका रिजल्ट आने में ज़रा टाइम लगेगा अगली दिन साइकोलोजिस्ट के पास जेसिका बहुत ही टेंशन में थी साइकोलोजिस्ट कहते हैं तुम्हें अपने मदर और फादर की फिलिंस को कंफरेंट करना चाहिए जेसिका कहती है वैसा कुछ भी नहीं है उसने बता दिया कि जिनकी भी गिलिंग सो रही है उनके सब के साथ में सोई हुई हो ये बात उसने अपने पार्टनर को भी बता ही नहीं साइकोलोजिस्ट ने कहा तुम्हें बात बता दिनी चाहिए शायरे तुम डेंजर में हो सकती हो पार्किंग लॉट में थी तो उसके उसके काड़ी की कीज नीची गिर गई उसके पीछे कोई आया जिससे वो बहुत डर गई थी ये साइकोलोजिस्ट ही थे वो आज राज जॉन से मिलने के लिए आई कहती कि मेरे फादर में कोई भी साइंस नहीं थे को सुसाइड करेंगे ऐसे अचानक वो सुसाइड कैसे कर सकते है जॉन कहता है तुमारी मदर से बहुत प्यार करते थे उसके जाने के बाद वो बहुत ही खम्मे थे इसलिए उन्होंने सुसाइड की थी तुम इन बातों पर जादा सोचो मत अपने जॉब पर कॉंसेंडरेट करो अगली दिन सब डिरेक्ट्व मिलकर केस पर डिसकस कर रहे थे यहाँ पर जेसिका का कली जिसका नामे डेल इस अब से बात करता है कहता है हमें तो जेसिका पर शक करना चाहिए वो फर्स विक्टिम के साथ सोई हुई थी शाय सेकंड के साथ भी सोई हुई है वो मज़ाग कर रहा था पर जेसिका को बहुत जादा गुस्षा आ गया वो जोर से उसकी कमर पर लाद मारती है माईक उसे शांत करकर एक जगा पर लेकर आता है जेसिका कहती है कि वो जो बोल रहा था ये सच है माईक इस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया कहता है मैं तुम्हारा पार्टनर हो तो ये मुझे सब कुछ चीज़े बतानी चाहिए ये बात उन्होंने उनके बोस से कही और कमिशनर के पास आकर ही डिसकस करते है कमिशनर जॉन ने कहा कि हमें जेसिका को केस पर रखना कंटिनू करना चाहिए ये सब मर्डर की लिंक उससे ही है जेसिका की वज़े से हमें अच्छे क्लिव मिल सकते है जॉन को बता था कि जैसिका ने अपने कलीक को मारा इसे वो बहुत ही गुसा था उसे वो बहुत डाटता है जैसिका कहती है कि मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ जॉन कहता है तुम्हारे आसपास के लोग मरते क्यों रहते हैं इसके बाद जेसिका और माइक जो भी विक्टिम्स थे इनका बैगराउंट चेक कर रहे थे बस विक्टिम्स जिस बार में जाता था उस बार में हो गए बाहा कबार रेंडर कहता है लास्ट टाइम उसे उसने जेसिका के साथ ही देखा था यो उसके घर पर आए जहाबर विक्टिम की लाइन लेड़ी कहती है कि जब लास्ट टाइम मैंने उसे देखा था वो तुम्हारे साथ ही था इनके सारे एफर्स वेस जा रहे है रात में जब जैसिका घर पर आई तो उसका एक्स बॉइफ्रेंट जीमी ओल्डिटी उसके घर में बेटा हुआ था उसके पास आकर उसे किस करने लगता है वो उसे मिस करता है तो उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था जैसिका उसे मना कर रही थी पर वो मानता नहीं जैसिका के पास एक छोटा सा वोडन वेपन है जिससे उसे इंजोर कर देती है जीमी इसे बहुत गुसा हो गया उसे साइकोबैट बुला कर वहाँ से चला जाता है अगली दिन वो एक कल्प्रिट से मिलने के लिए आए यह वही है जिसे हमने मुवी के फर्स में देखा था जैसिका से कहता है तुमें और मुझ में जादा कुछ भी फरक नहीं है तुमें भी कभी-कभी लगता है किसी का मर्डर करना चाहिए जैसिका फिर से अपने ओफिस में जब काम कर रही थी तो उसका कलिक डेल उसके पास आकर उसे चिटाता है उसने उसे हाथ लगाया कहा कि अब तुमें लग रहा होगा कि मुझे मारना चाहिए जैसिका उसे मारना तो चाहती थी पर कंट्रोल कर लिया उसे लगा कि डेल को इस केस के बारे में इतना बता है तो माईक ने उसे बताया होका वो माईक पर गुसा होकर उसके घर पर आती है उसने उसे कन्फरेंड किया माईक कहता है कि मैं तुम्हारा पार्डनर हूँ इस तरह की चीज़े में तुम्हारे साथ नहीं कर सकता तुम्हें मुझे पर ट्रस्ट करना चाहिए जेसिका शान्त हुई वो इस केस पर वो डिसकस कर रहे थे माईक उसके लिए डिनर बनाता है कहता है जिस तरीके से तुम फूट एंजॉय करती हो मुझे बहुत अच्छा लगता है यह दोनों एक दूसरे के करीब आ गये थे किस करने लग गये जेसिका को लगा कि यह गलत है और उसने अपने आप पर कंट्रोल कर लिया घर आने के बाद जेसिका को फूल मिले थे यह उसी लॉयर के है जिससे हो कल मिलने वाली है आज रात भी ट्रंग होकर वो बेहोश हो गई थे सुबा जब वो लॉयर के पास गई तो डारेक्ली लॉयर की बॉड़ी ही उसी मिली सब पुलीस वेगरा को बुलाने के बाद जेसिका से क्वेशन किये जाते है जेसिका का बोस जॉन से कहता है कि अब उसे इस केस से निकाल देना चाहिए शायद वो मर्डरर हो सकती है जॉन कहता है उसके खिलाफ हमारे पास कोई भी सबूत नहीं है जो उसका फर्स्ट होमेसाइड कैस है अगर उसे निकाल दिया गया तो उसका करियर खतम हो जाएगा जेसिका जब अपने साइकोलोजिस्ट के पास आई तो बहुत ही जादा कन्फ्यूज है उसे पता नहीं क्या उसने सर्चमुज में मर्डर किये भी है या नहीं जेसिका हर राट ड्रंक हो जाती है तो रात में क्या होता है उसे पता नहीं होता उसे लगता है कि वाइलेंट है किसी की जान वो ले सकती है तो यही confirm करने के लिए उसने अपना blood lab में दिया उसने murderer के blood से इसे match करने के लिए कहा हमेशा जेसिका को अब लग रहा है कि उसका कोई ना कोई तो पीछा कर रहा है यह किसी को भी notice नहीं कर पाती रात में उसके घर पर knock आई तो डर चुकी थी उसने open किया तो यह माईक ही था माईक उसे कहता है कि मुझे भी लगता है मेरा कोई पीछा कर रहा है जेसिका बहुत ही डर चुकी थी उसने माईक पर gun लगाई माईक उसे gun ले लेता है और उससे कहता है कि शान्त हो जाओ उसने उसे kiss कर लिया जेसिका डर रही थी, उसने कहा जिसे भी मैं किस करते हूँ उसका murder हो जाता है माई कहता है कि मैं कही भी नहीं जा रहा उसने जेसिका को सुला दिया और यही बर वो रात बर secret पी रहा था अगली दिन जॉन जेसिका को अपने office में बुलाते हैं जेसिका के पीछे एक बोर्ड था उसे बुछते है मुझे बता कि इस बोर्ड पर लिखा हुआ क्या है इस बार जेसिका सही से इस जबर्दस्ति करने लग या इस बार वो मानने वाला नहीं था तो जेसिका ने अपने रूम में जाकर डोर लॉक कर लिया वो काज फोड़ कर अंदर आ जाता है ये सिन यहीं खतम हुआ तुबा जेसिका को जब होश आया तो उसने देखा जिम्मी की डेट बोड़ी उसके पास पड़ी हुई है वो बहुत डर गई उससे फिसले क्वेशन पूछे जाते है उससे इस बार पूछा जाता है कि ये मर्ड में किसी ने कुछ मिला दिया था इसी वज़े से तुम अनकॉंशेस थे तुम कोई भी मर्डर नहीं कर सकते इसी रीजन की वज़े से जेसिका को बेल भी मिल गई इसके बाद जॉन और जेसिका डिसकर्स करते है जॉन कहता है कोई ऐसा है जिसे तुमारा सब कुछ रूटीन पता है तुम्हारे घर का उसे access है जेसिका की mind में एक याद में आया उसका partner Mike Mike को लेकर वो suspicious थी ही और वो cigarette भी पीता है जिस राज जेसिका Mike से मिली थी उसके बाद ही उसके आसपास murder होना start हो गया था उसके बाद दोनों मिलकर Mike को arrest करने के लिए जाते हैं जेसिका Mike से कहते हैं तुम मुझे मिलने के लिए IQ नहीं थे Mike ने कहा कि मुझे मना किया गया था जेसिका इस पर बिलिव नहीं करती जान Mike के घर में कुछ वाइन देखता है Mike ने drink किया जान कहता है तुम हमेशा जेसिका की ड्रिंग में कुछ ना कुछ तुम मिलाया करते थे जान ने Mike के डॉथ चेक किया है तो इसमें drug था Mike कहते है कि मेरा नहीं है मुझे फसाया जा रहा है जिस छोटे से लकडी के वेपन से मर्डर हुआ था ये मर्डर वेपन भी माइक के पास मिला माइक इस सब पर बिलिव नहीं करता एक्चुल में जॉन ने माइक के ड्रिंग में भी ड्रग मिला दिया था तो अनकॉंशेस हो गया जॉन जैसिका से कहता है हमें अब इसे सजा देनी चाहिए ये केस कोड में जाएगा वे इसे बेल मिलेगी इन सब चीजों पर वो भी लिव नहीं करता जॉन और जैसिका एक घर में थे इन सब का सबूत हो मिटाने लग जाता है वो माईक के मर्डर को as a suicide दिखाने वाला था वो माईक के पास जैसिका का फोटो रख देता है कहता है सब को लगेगा कि तुमने उसे reject किया इसलिए उसे खुद कुशी कर लिए जॉन ने सब crime scene set up किया जैसिका realize करती है इसी तरीके का crime scene उसके फादर के suicide में भी था जैने कि जॉन ने उसके फादर को भी मार डाला था जैसिका ने अपनी गण निकाली उसे arrest करने वाली थी जॉन उसे समझाने की कोशिश करता है पर हो समझ नहीं रही थी वो कहता है तुम्हें भी तुम्हारे फादर की तरह ही गुस्सा है मैंने उसे बताया था जिसकी वाइब उस पर cheat कर रही है पर वो माना नहीं उन दोन में जगडा हुआ और जैसिका के फादर बहुत disturb थे इसी वज़े से जोन ने जैसिका की फादर को मार डाला था यही जब बात करे थे तो मैक को होश आया और जल्दी से यहां से वो भाग जाता है जोन जोर से जैसिका को सलाइब करकर मैक की पीजे पीज़ आया मैक अपने घर के नीजे छुप गया था और फाइनली जॉन ने उसे ढूंड लिया जिस तरीके से सिरियल किलर अपने हर विक्टिम को बर्न देता है उसी तरीके से जॉन ने माइक के हाथ पर सिगरेट बर्न दिया जैसे का वहाँ पोची उसने यह सब देख लिया वो कहती है तुम ही मर्डरर हो तुमने यह सब किया क्यों जॉन कहता है तुम्हारी मदर को एक बिमारी थी वो कभी भी उसके हस्बन से फेट फूल नहीं थी मैं उससे प्यार करता था पर वो मानी नहीं इसलिए मैंने उससे मार दिया तुमें भी वही बिमारी है तुम किसी के साथ भी इंटिमेट होती रहती हो मैंने हर एक को मार कर ये क्यूर करना चाहा जॉन कहता है तुम अभी भी कुछ नहीं कर सकती अगर तुमने मुझे मार डाला तुम पर ही सब शक आएगा जैसिका स्मार्ट है उसने पहली अपने ओल्ड फ्रेंड को कॉल कर दिया था जॉन का कनफेशन उसने सुन लिया और सारे पुलिस को लेकर वो यहां आ रहे थे जॉन जैसिका से कहता है मैं तुम्हें और एक लास्ट बात सिखाना चाहता हो आप जो भी करते हो कभी भी उसमें कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए जॉन अब मैक को मारने वाला था तो जैसिका उसे शूट कर देती है जॉन ने जॉन बूश कर प्रिटेंड किया कि वो मैक को मार रहा है वो पकड़ा नहीं जाना जाता था पकड़े जानने से तो अच्छा मर जाना था यह सब पुलिस ने देख लिया था तो जैसिका को अब कोई भी प्रावलम नहीं आएगा वो माईक के पास आई उसे सौरी कहा माईक भी उसे माफ कर देता है इसी मुवेंट पर इस मुवी का एंड हो जाता है अगर आप को एं मर्डर मिस्टी पसन आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी मुवीज लेकर आद रहत हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोटिविशन आईकों दवने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये